ओम गणेश हर हर महादेव। और 29 तारीख बृहस्पतिवार जो अजा एकादशी या अजिता एकादशी है, अब उससे रिलेटेड तो वीडियो बनाया है, लेकिन उस दिन भगवान विष्णु का यह नाम स्मरण मंत्र या सिर्फ यह नाम जो भगवान कृष्ण ने ही राजा युधिष्ठिर जी को श्रवण करवाया था और बताया था कि जो कोई भी इस अजा एकादशी के दिन मेरे इस स्वरूप का पूजन करेगा या इस मंत्र का नाम स्मरण भी करेगा तो उसके सारे पाप नष्ट होंगे, अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होगा और वह अंत काल में जैसे राजा हरिश्चंद्र कथा के अनुसार वैकुंठ गए थे उसी प्रकार से वह भी वैकुंठ गमन करेगा। ऐसा भगवान का कथन है, ऐसा हमारे पुराणों में कथाएं भी है। लेकिन मूल जो विषय है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि भगवान के इस मंत्र का ना कोई इसमें स्पेशल नियम है, ना उसके कोई विनियोग है, ना कोई न्यास है, ना वह श्रापित है, ना ही वह किलित है। बहुत ही सहज है, बहुत ही सरल है, बहुत ही सुंदर है। और वो जो भगवान का नाम है और मंत्र के स्वरूप में उसका कैसे स्मरण कर सकते हैं वह आज मैं आपको श्रवण करवाऊंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। जो वो मंत्र या नाम है वो है ऋषिकेश या ऋषिकेश। ह के साथ र, जैसे सबको पता है, बहुत ही सहज नाम है, हर कोई जानता है, फिर भी मैं कहूँगा सिर्फ ऋषिकेश या ऋषिकेश नहीं होगा, ऋषिकेश होगा। जैसे आपको जो सही लगे वह नाम स्मरण कीजिएगा। अब इसी नाम को आप मंत्र के स्वरूप में रुद्राक्ष की माला से, तुलसी जी की माला से, भगवान विष्णु के मंदिर में या फिर भगवान विष्णु के जो भी जितने मंदिर हो, राम स्वरूप हो, कृष्ण स्वरूप है, उनके मंदिर में या शिवालय में, सबसे अधिक जो शिवालय में, या फिर आप अपने घर में ही भगवान के सामने गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित करके इस एकादशी को कम से कम एक माला, अधिक से अधिक ग्यारह माला का आप इस नाम का स्मरण, मंत्र जाप आदि कर सकते हो किसी भी समय पूरी एकादशी में। और जब आप मंत्र के स्वरूप में माला करते हो तब यही जो नाम स्मरण है वह विभक्ति लगने के बाद नमः लगाकर उसको ओम ऋषिकेशाय नमः, मैं फिर से बोलता हूँ ओम ऋषिकेशाय नमः इस नाम का या इस मंत्र का इस अजा एकादशी में मंत्र जाप करने से भगवान श्री हरि नारायण की, कृष्ण की, ऋषिकेश भगवान की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है। बोलो श्री ऋषिकेश भगवान की जय। बहुत ही संक्षिप्त है, बहुत ही सहज है, बहुत ही सरल है, हर कोई कर सकता है, नित्य करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन केवल अजा एकादशी के दिन भी अगर यह मंत्र जाप करें तो भगवान की कृपा प्राप्त होगी। ओम गणेश श्री ऋषिकेशाय नमः।